इस सेट को reminder की book से लिया गया है जिसमें पूरे 50 कोसन है वीडियो के end में आपको comment करके बताना है कि आपको कितने कोसन के जबाब आते थे आपको अपना score बताना है कि आपने कितना सही किया है तो वीडियो को सुरू करते हैं Qardon. number 1. पहला करिट्रिम उब्र喜欢 कोन सा था? इसका सही उतर बताना है. पहला करिट्रिम उब्र औरंग जेव ने अत्याचार किया एबं मार दिया तो इसका राइट अंसर हो जाएगा ओप्शन ए गुरु तेग बहादूर है ना गुरु तेग बहादूर किस गुरु पर औरंग जेव ने अत्याचार किया एबं मार दिया तो राइट अंसर है गुरु तेग बहादूर सुरक्सित किया जा सकता है कंप्यूटर की समूरीति का इस्सा जहान data निर्देश असलारी रूप से सुरक्सित किया जा सकता है तो को स्रीर के? सरीर के आंतरिक अंगो का prediction किस उपकरन salts किया जाता है? the question is, सरीर के आंत्रिक अंगो का prediction किस उपकरन द्वारा किया जाता है? तो इसका right answer हो जाएगा option B, endoscope सरीर के आंत्रिक अंगो की परिक्षन किस उपकरन द्वारा किया जाता है? तो endoscope द्वारा option B इसका right होगा अगला question है चर्चित किताब, Hamlet किसके द्वारा लिखे गई है चर्चित किताब हैमलेट किसके द्वारा लिखे गई है इसका सही उतर बताना है चर्चित किताब हैमलेट किसके द्वारा लिखे गई है तो इसका सही उतर हो जाएगा विलियम सैक्सपियर ऑप्शन एसका राइट अंसर है है ना हैमलेट किसके गोविंद के रचाईता जैदेव का संरक्षक निमलिखित में से कौन सा सक था इसका सही उत्तर बताना है आपको कोशन है गीत गोविंद के रचाईता जैदेव का संरक्षक निमलिखित में से कौन सा सक था तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लक्षमन सेन है ना ओप्सन ए अधिकारी का संबंध ठगी के दमन से था है ना इसका सही उतर बताओ निमलिखित अधिकारी का संबंध ठगी के दमन से था इसका सही उतर हो जाएगा बेटिक इसका राइट अंसर क्या हो जाएगा बेंटिक है ना अधिकारी का संबंध ठगी के दमन से था option C right है बेंटिक अ इसमें से कौन सी नहीं है, option चारों को ध्यान से देखें, इसका सही उतर बताएं, निमलिखित में से कौन सी सयुक्त राष्टे संके अधिकारी भासा नहीं है, तो इसका सही उतर हो जाएगा पृत गाली, है ना, पृत गाली सयुक्त राष्टे संके अधिकारी भासा नहीं है इसका राइट अंसर हो जाएगा option C, पृत गाली question number 9 प्रचीन बुध साहित्य में वर्नित जीवक क्या था? इसका सही उत्र बताओ प्रचीन बुध साहित्य में वर्नित जीवक क्या था? इसका सही उत्र हो जाएगा चिकित सक option D, right है चिकित सक अगला question है अधुनिक ओलंपिक के पिता किसे कहा जाता है? इसका right answer हो जाएगा प्रचीन बुध सक option B इसका right answer है अगला है question no.11 बांगला देश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? इसका सही उत्तर बताओ बांगला देश में गंगा नदी को पांगलादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है तो पदमा के नाम से जाना जाता ओपसंडेश का राइट है वीडियो के एंड में आपको जरूर बताना कि आपने कितने कोशन के जवाब सही दिये हैं हैं आपना स्कोर बताना जरूर कमेंट करके तो अगला कोशन सर हो जाएगा भानू अतेया हैं ना ऑस्कार से विधूसित पहले भारतिया थे भानू अतेया ऑप्संछी से इसका राइट अंसर है कॉसान मुशार कां से चावल उगाने का साक्षे सूचित हुआ है इसका सई उतर ही जल्दी से राइट पर उजाएगा और पूर्थम ऑप्षिन चलाया तो इसका सै उत्र इंवान है अगला कोशन है किसके सैयोग से बोकारोग इसपात सन्यंत की श्थापना के गई है ना इसका सही उतर बताओ जल्दी से किसके सयोग से बुकार विस्पात सेयंट की स्थापना की गई इसका सही उतर हो जहुद पूर्व यू एस एस आर ओप्सन बी अगला कोशन है सिंदू लोगो को निमलिखित में से किस धातू का ग्यान नहीं था है ना बहुत इजी कोशन है जल्दी से इसका राइट अंसर बताओ कितनी होती है तो इसका राइट अंसर है ऑप्सन ए साथ है ना बाटर पोलो में हर टीम में खिलाडियों की संख्या होती है साथ अगला है संसार में मांट एबरिष्ट पर चाहड़ने वाली पहली महिला कौन थी कोसन है संसार में मांट एबरिष्ट पर चाहड़ने वाली पहल पहली महिला कौन थी संसार में माउंट एबरेश पर चढ़ने वाली पहली महिला थी जुनको तेवया option B इसका right answer है अगला question है उत्री धुरूब में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम है नाम बताना है क्या है है ना जल्दी से इसका सही उत्र बताए उत्री धुरूब में option सी सुलेखन में है अगला question है भारत में नोट जारी करनी की कौन सी परनाली अपनाई गई है इसका right answer हो जाएगा option B न्यून्तम आरक्षन पर ना ली है ना उप्शन भी राइट है अगला कोशन है राइडर कप का संबंद किस खेल के साथ है इसका सही उतर बताना है राइडर कप का संबंद किस खेल के साथ है इसका राइट अंसर हो जाएगा गोल्प ऑप्शन भी राइट है गोल्प राइड सरी के सबसे बड़ी करंती है या कृत अगला कोशन है चंद्रमा पिर्थवी का एक चकर कितने दिन में लगाता है इसका सही उतर बताना है जल्दी से बताओ चन्दमापिर्थवी का एक चकर कितने दिन में लगाता है अगला कुर्षन है संसध का उपरी सदन कोंसा है इसका right answer बताएं जल्दी से क्या होगा संसद का उपरी सधन कौन सा है इसका right answer हो जाएगा option B राजसभा राजसेभा उप्री चधन अगला कोच्छन अगला कोश्षन है पर्मानु उर्जा आयोक का गठन हुआ था पर्मानु उर्जा आयोक का गठन हुआ था अगस्ट 1968 में अगस्ट 1948 में option A right answer है परवानों उर्जा आयो का गठन हुआ था अगस्ट 1948 अगला कोशन है optical fiber का विसकार किसनी किया इसका सही उतर बताना है दो option आपके screen पे दोनों में से एक right है जल्दी से इसका सही उतर बताएं optical fiber का विसकार किसनी किया कोशन no.3 सन्युक्त राष्ट्रे संग के महा सचीव की नियुकत किसके द्वारा की जाती है तो इसका right answer हो जाएगा option D सुरक्षा परिशत की सिफारिस पर महासभा और सुरक्षा परिशत की सिफारिस पर महासभा option D इसका right answer है अग्ला कोशन है केंबूनेटमिंटमिंसट्व भारत में किस वर्स आया था है इसका सही उत्र बताना है केंबूनेटमिंसन किस वर्स भारत आया था तो ये 1946 में आया था भारत का पहला बाइस रहे कोते हैं तो option A रहे इंसर है Lord Canning घ्रत का पहला रहे से परसे पर संगेतियंतर किया है च्छान भारत का सबसे परसेंतर संगेतियांतर क्या है फोन specifically on बीना, option C, right answer, अगला question है, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली factory कहां स्थापित की थी, इसका सही उत्र हो जागा, option B, सूरत, सूरत में अंग्रेजों ने अपनी पहली factory स्थापित की थी, अगला question है, बंगाल में राश्व का अस्थाई बंदुबस्त, यानि, अस्थाई बंदुबस्त किस ने लागू किया था, है न, इसका सही उत्तर बताएं जल्दी से, बंगाल में राश्व का यानि स्थाय बंदोवस्त किस ने लागू किया था तो इसका option D right answer है कार्ण वालिस है कार्ण वालिस option D right है सरवोच नियाले के नियाईधिषों के वितन और भत्ते कहां से दिये जाते हैं तो यह संचित निदी से दिये जाते है option C right answer है भारत की संचित निदी को है नू औुप्सन C राइट अंसर है है अगला कोशन है राजी सभा के पदन अध्यक्षक AUDI इसका स्यूतर बताएं राजी सभा के पदन अध्यक्षक experien a तो उपराश्थीपति होता और अप्शन डी इसका राइट अंसर है राजी सभा के पदन अध्यक्षक 있다는 होती है तो प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् स्कितर बतायें भारत का अंतरिक्ष स्पेस रॉकेच लॉंचिंग के इंदर कहा है तो इसका सहीुत्ष्ट में उपशन सी हरी कोटा है इसका सही उत्तर हो जाएगा हरी कोटा भारत का अंतरिक्ष केंद्र जो है हरी कोटा में है अगला कोशन है निम्लिखित में इसे कौन सा ग्रंत कालिदास ने लिखा है कालिदास की ग्रंत बतानी है जो कालिदास ने लिखा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ये तीनों ही जो पो पहली लड़ाए में बाबर ने किसको हराय था तो यह अगला कोशन है आज स्योग अंदूलन को कब स्थागित किया गया था इसका सही उतर बताना है जल्दी से बता उसका सही उतर क्या होगा आश्योग अंदुलन को कब स्थागित किया गया था इसका सही उतर हो जाएगा कार्यपादी का सक्ति किसके पास होती है तो परधान मंत्री के पास होती है इसका राइट अंसर है option C परधान मंत्री अगला कुशन है अधिकांस मोसम की घटनाय संबंदित है इसका से उतर बताओ क्या होगा अधिकांस मोसम की घटनाय संबंदित है तो ये छोब मंदल से संब लिखित परदेशों में पाया जाता है आपको बताना है एक सिंग वाला गेंड़ा कौन से परदेश में पाया जाता है कौन कौन से परदेश में पाया जाता है जल्दी से इसका सही उत्र बताए एक सिंग वाला गेंड़ा निम्लिखित परदेशों में पाया जाता है तो इसक सही उत्र बताएं जल्दी से भारत में राष्टी से आये का मापन किस औजनसी Link इस लास्ट कोर्षन आप नाप चलती से बताएं लास्ट कोर्षन है व्यापक जाल वर्ल्ड ओल वाइड वाइड वेव- W-E-W-W--O के जल्दी से बताएं लास्ट कोर्षन है विश्व व्यापक जाल www के अभिसकारक कोन है तो इसका सही उतर हो जाएगा option B टीम वर्नर्स ली इसका right answer क्या है टीम वर्नर्स ली www के अभिसकारक कोन है तो टीम वर्नर्स ली option B right answer है कमेंट में आप जरूर बताएं कि आपने कोसन के जबाब सही दी है है ना अपना score जरूर बताएं और आप हमारी वीडियो को first time देख रहे हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूले इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए तो आपको अब मिलते हैं next video